हेलो दोस्तों, S.k Electronic's work में आपको स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों देखिए, जैसे ही हमारी मतलब टेक्नोलॉजी बढ़ी है उस हिसाब से दोस्तों काम भी आपके पास एडवांस लेवल का आना चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं माइक्रोवेव जो होता है ना, जिसमें दोस्तों हम अपना मतलब खाना वाना बनाने का जो गर्म करने का प्रोसेस रहता है, मतलब जो भी खाने पीने की चीजें रहती हैं वो गर्म ठंडा वंडा सारी चीज करने का प्रोसेस जो रहता है वो माइक्रोवेव के अंदर हो जाता है गर्म करने का। तो ये दोस्तों पैनल सबसे ज्यादा माइक्रोवेव के अंदर जो प्रॉब्लम आती है, इस पैनल रिपेयरिंग की प्रॉब्लम आती है, मतलब ये पैनल खराब हो जाता है। और इस पैनल को रिपेयर करना बहुत ईजी होता है, लेकिन इसको रिपेयर करने का जो चार्जेस होता है वो 500, 1000, 1500, दो दो हजार मतलब इतने ज्यादा ज्यादा लिए जाते हैं। क्योंकि दोस्तों ये जो पूरा पैनल होता है किसी में 4000, 5000, किसी में मतलब ज्यादा ज्यादा महंगे महंगे होते हैं। तो दोस्तों इसको रिपेयर करना आज मैं आपको कंप्लीट सिखाऊंगा, वीडियो को लास्ट तक बने रहना, काफी इंपॉर्टेंट है। चाहे कुछ भी दिक्कत हो, रिपेयर करना बहुत ईजी तरीके से बता दूंगा। जैसे यहाँ पे टच ना चलना, ये बिल्कुल डेड हो जाना, और बिल्कुल लाइव अभी रिपेयर भी करके दिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों मेरे पास ये डेड है। डेड में आपको वोल्टेज कहाँ पे देनी है, इसके अंदर कैसे देनी है, कौन सा कनेक्टर, कौन सी रिले किस चीज की होती है, कंप्लीट सिखाऊंगा। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बनाना है, काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। और जो चैनल पे नए हो यार प्लीज एक लाइक कर दो और सब्सक्राइब भी कर देना अगर आप नए हैं, पहली बार देख रहे हैं प्लीज। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमें इसके अंदर दोस्तों हमें लाइन देनी है। लाइन कहाँ से देनी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे तीन तार हैं। तीन तार की जगह यहाँ पे एक कनेक्टर भी हो सकता है, उसमें पॉइंट लिखा होता है एल और एन। तो यहाँ पे लाइव और ये है न्यूट्रल, तो यानी कि लाइव और न्यूट्रल पे दोस्तों हमें करंट देना है, वोल्टेज देनी है। जब हमारी पीसीबी ऑन हो पाएगी तो उससे हमें ये पता लग जाएगा कि हमारी पीसीबी ठीक है या नहीं है। अब यहाँ पे मैं कनेक्टर में लगाऊंगा तो दिक्कत होएगी, मैं इसके नीचे की तरफ इसके पेच खोल करके लगाता हूँ। उसमें क्या होगा, अगर ये जो हमारा पीसीबी है अगर ये चालू होगी तो हमारा ऑन हो जाएगी, नहीं है तो हम दोस्तों बताएंगे आपको कैसे चेक करनी है और कैसे आपको ये रिपेयर करनी है, कंप्लीट सिखाऊंगा। तो यहाँ से हम सबसे पहले इसके पेज खोल लेते हैं। और ये दोस्तों टच पैनल है, और ये दोस्तों कंपनी पता नहीं कौन सी है, कंपनी से हमें कोई मैटर नहीं, रिपेयर का मेथड सबका सेम होता है। अब सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों ये समझ लीजिए इसमें कनेक्टर और बाकी कहाँ कहाँ चीज के हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इस तरह का एक कनेक्टर है, यहाँ पे साफ साफ लिखा भी होता है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ डोर का कनेक्टर है, ये वाली एक रिले है, यहाँ पे गिल की रिले है, यानी कि जो आपके दरवाजे वगैरह अंदर होते हैं। और एक हमारी दोस्तों ये माइक्रोवेव की, मतलब जो हमारी उसके अंदर जो हाई एच एफ टी मतलब हाई लेवल का जो ट्रांसफार्मर होता है हाई वोल्टेज का, उसके लिए है। सारी चीजें हैं वो, उस पर आपको काम करने की कोई जरूरत नहीं है। बस आपको मेन है कि भाई डेड हो गई तो सबसे पहले इसके अंदर आपको सप्लाई जाननी है कौन सी है। तो इसके अंदर तो ट्रांसफार्मर वाली सप्लाई है, एक होती है एस एम पी एस वाली सप्लाई, उसके अंदर भी दोस्तों लाइव और न्यूट्रल होते हैं, एम ओ वी वगैरह लगे होते हैं, मतलब सिंपल है एस एम पी एस वाले भी और ये वाले भी सिंपल है। चलिए शुरू करते हैं। अब हमें लाइव और न्यूट्रल देना है सबसे पहले यहाँ, यानी कि इस पॉइंट पर इस पॉइंट पे, यानी कि इधर से एक पॉइंट हमारा ये है, अरे मतलब एक पॉइंट हमारा ये, ये दोनों पॉइंट, ये हमारा लैंप का है, इसको छोड़ देंगे। तो इस पॉइंट पर इस पॉइंट पर हमें सबसे पहले हम 220 वोल्ट देंगे और पीसीबी को ऑन करके देखेंगे। तो हम यहाँ पे इस तरह से करेंगे इसको, और अभी यहाँ से हमने एक मल्टीमीटर ले लेना है।
मल्टीमीटर ले लिया। पहले मैं आपको दोस्तों वोल्टेज दिखा देना चाहता हूँ। मैंने सीरीज बोर्ड में लगा रखा है इसको, तो मैं यहाँ से इसको वोल्टेज दिखा देता हूँ। देख सकते हैं 219 220 वोल्ट के आसपास मेरे यहाँ पे वोल्टेज है। तो इसको, इन वोल्टेज को मैं दोस्तों लाइव और न्यूट्रल के अंदर, इसके मतलब पीसीबी के अंदर लगा देता हूँ। तो मैंने एक पॉइंट यहाँ पे लगा दिया। और दोस्तों जब आप ये काम करो तो बड़े एकदम मतलब तरीके से करना है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी, क्योंकि दोस्तों ये काम आराम से करना होता है। तो देख सकते हैं दोस्तों लाइव और न्यूट्रल हमने कनेक्शन बिल्कुल दे दिए हैं पॉइंट टू पॉइंट पे, लेकिन हमारी पीसीबी जो है यहाँ पे ऑन नहीं हुई है। यहाँ से हम स्टार्ट का बटन वगैरह दबा रहे हैं, वैसे डायरेक्ट इसके अंदर जो है यहाँ पे डिस्प्ले पे लाइन आ जाती है, दिखाई दे जाता है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, यहाँ पे कॉयल का सिंबल बना हुआ है और एक कॉयल का सिंबल यहाँ, एक कॉयल का सिंबल यहाँ, यानी कि यहाँ पे प्राइमरी है, यहाँ पे सेकेंडरी है। तो प्राइमरी में वोल्टेज चेक करेंगे पहले, मैं आपको पहले वोल्टेज चेक करा देता हूँ। देखिए थोड़ा सा अब आपको यहाँ सही तरीके से दिखाई दे रहा होगा, देखिए मल्टीमीटर भी और ये भी। तो सबसे पहले मैं आपको प्राइमरी में वोल्टेज दिखाता हूँ, भाई ट्रांसफार्मर की प्राइमरी में वोल्टेज आ रही है नहीं आ रही है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो दोस्तों जो हमारी, अभी से टच करता हूँ सही से, यहाँ पे दोस्तों क्या होता है हमारी पॉलिश लगी होती है इसमें। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसे स्क्रैच करता हूँ, थोड़ा ये बहुत ज़्यादा है दोस्तों, यहाँ पे कोटिंग लगी होती है और वो हमारा क्या काम करती है यहाँ पे, वो इसलिए काम करती है जैसे कि हमारे इसके अंदर दोस्तों डस्ट वेस्ट ना जाए, तो ख़राब ना हो जाए, हमारा मॉइस्चर ना जाए। तो अब हम यहाँ पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ तक अभी वोल्टेज हमारी सही तरीके से नहीं जा पा रही है, इस पॉइंट पे देंगे, ये देखिए इस पर हम सही सही तरीके से लगाते हैं। यहाँ से कनेक्टर को हमें अच्छे से दबाना होगा दोस्तों, ये सही तरीके से लगा दें। ये हमारा एक यहाँ लग गया और एक लाइव और न्यूट्रल हमारा यहाँ पे लग गया, ये ये देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में वोल्टेज फिर से चेक करेंगे, ये ट्रांसफार्मर की तरफ जा रही है नहीं जा रही है। तो देखिए 217 वोल्टेज और इस पॉइंट पे देखते हैं, ये देखिए मतलब जो जहाँ पे सिंबल बना हुआ है ना ये ट्रांसफार्मर की कॉइल का, यहाँ तक वोल्टेज बिल्कुल परफेक्ट जा रहे हैं, आप देख सकते हैं 220 वोल्ट बिल्कुल करेक्ट एकदम। अब यहाँ पे दोस्तों सेकेंडरी साइड है, अब हमें यहाँ पे वोल्टेज चेक करने हैं। थोड़ी सी पॉलिश यहाँ से उतारते हैं, ये देखिए, ठीक है, पॉलिश उतारी। अब हमें सेकेंडरी साइड पे वोल्टेज चेक करनी है। सेकेंडरी साइड पे किस चीज पे, जैसे दो पॉइंट ये है, एक कॉइल का सिंबल ये बना है, एक कॉइल का सिंबल ये है। थोड़ा सा देखिए जूम करता हूँ, आपको बिल्कुल परफेक्ट तरीके से दिखाई देगा। यहाँ देखिएगा, ये देखिए अब आपको बिल्कुल परफेक्ट तरीके से दिखाई देगा। एक सिंबल ये बना हुआ है, एक सिंबल ये बना हुआ है। तो हमें यहाँ पे वोल्टेज देखनी है कितनी आ रही है।
ये देखिए दस ओम की रीडिंग आ रही है, वो किस चीज़ की आ रही है, कॉइल की रीडिंग आ रही है। इधर देखते हैं वोल्टेज नहीं आ रही, सिर्फ बीप साउंड आ रहा है वो रेजिस्टेंस का। दस पाँच ओम की रीडिंग आ रही है, इधर छोटी कॉइल होगी उधर बड़ी कॉइल हो सकती है। तो दोस्तों अब क्या है, यहाँ पे सिर्फ हमारी बीप साउंड की रीडिंग आ रही है और यहाँ से वोल्टेज जा रही है, लेकिन यहाँ से यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रही, इन दो पॉइंट पे नहीं आ रही, ना इन दो पॉइंट पर आ रही। तो क्या हुआ, ये ट्रांसफार्मर दोस्तों हमारा खराब हो सकता है, इसको निकाल के देखेंगे। तो सबसे पहले पावर सप्लाई यहाँ से बंद करते हैं और सील्ड वायर लेते हैं हम यहाँ पे, और इसको हमें साफ करना होगा। तो यहाँ पे हल्का सा पेस्ट लगाते हैं, यहाँ से पहले हल्का सा पेस्ट लगाते हैं, आप लगा सकते हैं हाथ से भी, जैसे मतलब आपको लगे तो पेस्ट लगाना है। अब इस ट्रांसफार्मर को यहाँ से बाहर निकालना है, क्योंकि दोस्तों ये अगर ख़राब हो जाता है ना तब बड़ी दिक्कत हो जाती है। ये मिल जाता है वैसे तो, लेकिन ये है कि हर किसी के एरिया में नहीं मिल पाता। लेकिन मैं उसको बहुत बहुत अच्छा तरीका बताऊंगा कि आपका ये ना भी मिले तो आप इसकी जगह दूसरा कैसे लगा सकते हो, कितने वोल्टेज का लगाना है, कैसे लगाना है। दोस्तों मैं चाहता हूँ कि हर बंदा यार कुछ ना कुछ सीखे, बस बिल्कुल भाई जो मतलब पैसे ले लेकर के सिखाते हैं ना, बहुत मेहनत करके यार पैसा आता है किसी का, कोई माँ बाप अपने बच्चों पे पैसा लगाता है तो मतलब वो काफ़ी सोच समझ के लगाता है, और बीस तीस हज़ार बीस पचास हज़ार रुपये लग जाते हैं इस काम को सीखने में, कम से कम बीस हज़ार रुपये मैं बता के चल रहा हूँ। और उसमें क्या है कि यार मतलब पैसा तो जाता है, उसके बाद भी किसी वजह से काम ना मिल पाए कहीं पे तो दिक्कत होती है। बस हमारा उद्देश्य यही है, उस चीज़ को हम बिल्कुल फ्री में सिखाएं और अपना आप सीधा काम करना शुरू करो। ऐसा नहीं है कि अपना थोड़ा पहले भाई आप समय दो, सीखने में टाइम लगाओ, ये लगाओ, आप काम करना तो शुरू करो। हमारी वीडियो देख लो, बहुत मेहनत करके जैसे हम वीडियो बना रहे हैं, आप इतनी मेहनत करके उस काम को कर लो। बस हम हमारा उद्देश्य ये है, हमारा ये है कि भाई कोई भी बेरोजगार ना रह पाए, जिस हिसाब से बेरोजगारी है उस हिसाब से कोई बेरोजगार ना रह पाए। भाई देखिए हर किसी के पास फ़ोन होता है आजकल, स्मार्टफोन तो हर किसी के पास होता है, घर में एक ना एक दो फ़ोन तो बहुत गरीब से गरीब जो होंगे ना, बहुत ही ज़्यादा गरीब, उनके पास भी होता है दोस्तों। तो वो आपने एक कीपैड फ़ोन में भी आजकल इतना कुछ आ रहा है कि हज़ार दो हज़ार रुपये के फ़ोन में भी नेट चल जाता है। और तो दोस्तों उसमें भी आप आसानी से वीडियो को देख सकते हो, क्योंकि हम क्वालिटी पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं, हम काफ़ी अच्छे कैमरे से वीडियो बनाते हैं, काफ़ी काफ़ी महंगे महंगे फ़ोनों से भी वीडियो बनाते हैं, क्योंकि हम कभी कभी कैमरे से वीडियो बनाते हैं, कभी हम फ़ोन से वीडियो बनाते हैं। बस ध्यान रहता है कि आपके लिए मतलब जितनी मेहनत हो सके क्वालिटी पे ध्यान देते हैं हम, क्योंकि आपके लिए दोस्तों खर्चा करते हैं तो प्लीज़ इसलिए कहते हैं दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिया करो, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दिया करो, बस इसलिए आपके लिए बस करे जा रहे हैं। आप आप टेंशन फ्री होकर काम करे जाओ और हम आपको सिखाते रहेंगे। हमारा उद्देश्य यही है बस। हमारा उद्देश्य ये होता है ना भाई पैसा कमाने का, तो अपना सीधा कहते भाई इंस्टीट्यूट का एड्रेस देना है, यहाँ आ जाओ और यहाँ से भैया बीस तीस हज़ार रुपये दो और ये पीसीबी को ट्रांसफार्मर बदलना, ठीक करना, अनु देख लो कहाँ से क्या चीज़ चेक करे। बस वो वहाँ पे वही चीज़ सिखाते हैं, ज़्यादा कुछ एडवांस नहीं है कि आप भाई आपको ये सीखने को मिलेगा वो सीखने को मिलेगा, वहाँ भी बिल्कुल इसी तरह से सिखाएंगे। बस वहाँ पे आपके सामने आदमी रहेगा। यहाँ पे दोस्तों बस हम थोड़ा पीछे हैं, बिल्कुल लाइव आपको दिखा रहे हैं, बस इतना अंतर है भाई।
तो चलिए इस ट्रांसफार्मर को बाहर निकालते हैं यहाँ पे। तो देखिए हमने दोस्तों बाहर निकाल दिया है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है पाँच वोल्ट और बारह वोल्ट, इधर हमारी एसी की इनपुट। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस ट्रांसफार्मर को चेक करेंगे, इस ट्रांसफार्मर के अंदर ऐसी क्या दिक्कत हुई है जिस वजह से बंद हो गया। अब ट्रांसफार्मर का यहाँ से साइड जो है इसको ओपन कर लेते हैं, ये खुल जाएगा, बड़े आराम से खुल जाएगा ये। कोशिश करते हैं ठीक हो जाए, वरना दोस्तों भाई चेंज तो देखो करेंगे ही, तरीका बता देंगे। और एक पाँच वोल्ट की पीसीबी लगा दो छोटी सी, एक बारह वोल्ट की, नहीं तो ट्रांसफार्मर भी मिल जाता है। तो यहाँ पे हमने दोस्तों जो देखा कुछ कंडीशन इस तरह से है, ये देखिए, ये देख सकते हैं ट्रांसफार्मर की। तो इसके अंदर एक थर्मोस्टेट भी लगा होता है, इनपुट पे लिखा हुआ है यहाँ पे टू नंबर और फोर नंबर पे यहाँ पे एक थर्मोस्टेट भी होता है इसके अंदर, या तो वो भी ख़राब हो सकता है, वही इधर की साइड लगा होता है यहाँ पे। हम कोशिश करेंगे कि यही रिपेयर हो जाए तो और भी बेटर होगा, वरना दोस्तों चेंज तो हो जाएगा। पाँच वोल्ट देनी है और हमें दस वोल्ट देनी है। तो यहाँ से इसे एक बार फाड़ करके देखते हैं, यहाँ से इसको कट करेंगे, क्योंकि वो थर्मोस्टेट अगर हमारा ख़राब हो जाता है ना, फ्यूज़ भी रहता है। तो यहाँ से इसको फाड़ लेते हैं। ये ओवर वोल्टेज की वजह से भी ख़राब हो जाता है। तो यहाँ से हमने इसकी प्लास्टिक जो है फाड़ ली है, आप देख सकते हैं, और उसके बाद में यहाँ पे इसकी टेप लगी हुई है। बड़े आराम से करना है क्योंकि दोस्तों इसके अंदर काफ़ी बारीक वायर थिंक होते हैं, अगर वो टूट गए तो दिक्कत हो जाएगी। वैसे कोई दिक्कत नहीं भाई, चेंज हो जाएगा फिर, बस इतना होगा। हम चाहते हैं कि ये रिपेयर हो जाए आपके लिए। तो यहाँ से टेप को हटाएंगे और अभी देखेंगे। वैसे फूका हुआ तो नहीं है ये ट्रांसफार्मर, इसका वायर वगैरह ब्रेक हो चुका होगा। चलिए इसको यहाँ से हटाते हैं। तो अभी हम इसको यहाँ से बाहर निकालते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, हमने इसको यहाँ से निकाल दिया है और ये फ्यूज़ जो है मुझे लग रहा है कि ये ब्रेक हो चुका है। ये देख सकते हैं इसके अंदर ये फ्यूज़ है। अब हम इसको एक बार मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं, अगर ये ठीक होगा तो दोस्तों यहाँ पे बीप साउंड बोलेगा, अगर ये ठीक नहीं होगा तो दोस्तों दिक्कत हो जाएगी। ये देखिए ये ख़राब है, कोई बात नहीं। अब हम फिलहाल इसे टेस्टिंग के तौर पे डायरेक्ट कर सकते हैं, टेस्टिंग के तौर पे आप इसे डायरेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए हमने डायरेक्ट कर दिया इस तरह से, ये यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। अब यहाँ पे कंटिन्यूटी फिर से चेक कर लेते हैं इन पॉइंटों पे, ये एसी वाले पॉइंट है, इन पे कंटिन्यूटी चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे अब जो है कुछ रीडिंग आ चुकी है, ठीक है। एक बार इसको यहाँ पे दोस्तों पीसीबी के अंदर लगाते हैं और एक बार इसको ऑन करके देखेंगे।
तो हमने पीसीबी में यहाँ अभी सेट कर लिया है इसको नॉर्मल सा। अभी एक तरफ पहले हल्की सी सोल्डिंग कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पे एक तरफ हल्की सी सोल्डर कर लेते हैं, ठीक है, जिससे कि ये थोड़ा सा सेट बैठ जाए बस। ये देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों सारी तरफ सोल्डिंग करते हैं और इसको एक बार ऑन करके देखते हैं। ये यहाँ पे हमने यहाँ भी सोल्डिंग कर ली है और यहाँ पे हमारी प्राइमरी साइड है। पहले हमने नीचे की तरफ से इसलिए खोला दोस्तों, अगर वहाँ पे कोई भस्ट वस्ट वगैरह रहता तो चेक हो जाता, ठीक है। एक बार पीसीबी को ऑन करके देखते हैं। तो ये देख सकते हैं भाई पीसीबी जो है हमारी ऑन हो चुकी है। मैं लाइट यहाँ से बंद कर रहा हूँ, सभी ये देख सकते हैं पीसीबी हमारी ऑन हो चुकी है। ये देखिए, ये देखिए मैं बटन भी दबा रहा हूँ, ये देखिए स्टार्ट शो, ये देखिए, ये देखिए डोर के लिए बोल रहा है, डोर का जब स्विच लग जाएगा तो वो काम करेगा, मतलब जब डोर के लिए यहाँ पे से ये जो पिन है ये टच हो जाएगी आपस में। चलिए मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ से हमने इसको टच किया, ये देखिए टच किया। अब मैं यहाँ से ऑन करने की कोशिश करता हूँ, ये देखिए, ये देखिए ऑन भी हो गई है पीसीबी, ठीक है ना। आपके सामने इसे मैं हटा देता हूँ तो डोर का एरर आ जाएगा। तो मेरे भाई देखिए आपके सामने कितने अच्छे से हमने रिपेयर करी, काफ़ी मेहनत करके आपके लिए वीडियो शूट करी। तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है और जो चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में जरूर बता देना। आज कितने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।